नंबर सैंतीस, क्रिप्स प्रस्ताव, मार्च 1942 ईस्वी। जापान की लगातार बढ़ती हुई शक्ति से अंतर्राष्ट्रीय समुदाय, जिसके क्रम में अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया व चीन ने ब्रिटेन पर भारत को स्वतंत्र करने के लिए दबाव डाला। परिणाम स्वरूप विंस्टन चर्चिल ने 11 मार्च 1942 ईस्वी को क्रिप्स मिशन की घोषणा की। 23 मार्च 1942 ईस्वी को क्रिप्स मिशन भारत पहुँचा, जहाँ पर विभिन्न नेताओं से संपर्क के बाद क्रिप्स ने 30 मार्च 1942 ईस्वी को अपनी योजना प्रस्तुत की, जिसकी मुख्य बातें इस प्रकार हैं। नंबर एक, युद्ध के उपरांत एक ऐसे भारतीय संघ का निर्माण किया जाए जिसे पूर्ण उपनिवेश का दर्जा प्राप्त हो, उसे राष्ट्रकुल से भी अलग होने का अधिकार प्राप्त होगा। नंबर दो, युद्ध के बाद एक संविधान निर्मात्री सभा का गठन किया जाएगा, जिसमें ब्रिटिश प्रांतों के चुने हुए प्रतिनिधि तथा देशी रियासतों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। नंबर तीन, संविधान सभा द्वारा प्रस्तावित संविधान को सरकार दो शर्तों पर ही लागू कर सकेगी। पहला, जो प्रांत इससे सहमत नहीं है वे इसे अस्वीकार कर पूर्ववत स्थिति में रह सकते हैं, या फिर वे पूरी तरह स्वतंत्र रहना चाहते हैं, तब भी ब्रिटिश सरकार को कोई आपत्ति नहीं होगी। दूसरा, भारतीय संविधान सभा तथा ब्रिटिश सरकार के मध्य अल्पसंख्यकों के हितों को लेकर एक समझौता होगा। नंबर चार, नए भारतीय संविधान के निर्माण होने तक भारत की रक्षा का उत्तरदायित्व ब्रिटिश सरकार पर होगा। कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने क्रिप्स प्रस्तावों को अस्वीकार करते हुए यह कहा कि केवल भविष्य के वादों से संतुष्टि नहीं मिलेगी, हमें तो वास्तविक स्वतंत्रता से संतुष्टि प्राप्त हो सकती है। देशी रियासतों के प्रतिनिधियों को जनता द्वारा निर्वाचित न करके उसके शासकों द्वारा नामित किए जाने से कार्य समिति को संविधान निर्मात्री सभा के गठन पर आपत्ति थी। क्रिप्स प्रस्तावों का एकमात्र क्रियाशील पहलू केंद्र सरकार के गठन से संबंधित था, जिसे सभी शक्तियाँ हस्तांतरित की जानी थीं। महात्मा गांधी ने इन प्रस्तावों को दिवालिया होने वाले बैंक का पोस्ट डेटेड चेक बताया। मुस्लिम लीग ने दो आधारों पर क्रिप्स प्रस्तावों को अस्वीकार किया, जिसमें पहला, मुस्लिम लीग को संविधान निर्मात्री संस्था में पृथक निर्वाचन मंडल को मान्यता नहीं दिया जाना तथा दूसरा, उनकी भारत विभाजन की मांग को स्वीकार नहीं करना था। एस गोपाल ने क्रिप्स मिशन को मूलतः अनुरक्षणवादी, प्रतिक्रियाशील और सीमित प्रस्ताव की संज्ञा दी।